दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की एकमात्र ऐसी हीरोइन के बारे में जिसने 15 साल की उम्र में ही सुपरहिट फिल्में देकर फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। एक ऐसी हीरोइन जिनको अपनी फिल्में लेने के लिए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर की लाइन लगी रहती थी। एक ऐसी हीरोइन जिनको आमिर खान ने ऐसा धोखा दिया कि वे अंदर तक टूट चुकी थी। एक ऐसी हीरोइन जिनका मूड इतना खराब हो गया था कि उन्हें घुमाने के लिए कश्मीर ले जाना पड़ा।
तेरे सर से आज मैं इश्क का भूत उतारूंगी, आईना डर जाए।
जानेंगे इन सभी बातों को विस्तार से, इसीलिए आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड एक्ट्रेस Divya Bharti के बारे में। दोस्तों, Divya Bharti बॉलीवुड में एकमात्र ऐसी हीरोइन हैं जिसने 15 साल की उम्र में ही सुपरहिट फिल्में देकर फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था।
सबको ठुकराऊंगी, साथ तेरे आऊंगी, जान जाए तो क्या।
उन्हें अपनी फिल्में लेने के लिए डायरेक्टर प्रोड्यूसर की लाइन लगी रहती थी। 1992 में 3 हिट फिल्मों के बाद 5 अप्रैल 1993 को 19 साल की दिव्या की अचानक मौत हो गई। बता दें कि उस रात 11 बजे मुंबई के वर्सोवा में अपनी 5वीं मंजिल के अपार्टमेंट की बालकनी से दिव्या गिर गई थी, जिसके बाद सुबह तक फिल्म इंडस्ट्री में मातम छा गया था।
दिल में है क्या
तस्वीर तेरी,
हाथों में है क्या
तकदीर मेरी।
मौत के बाद उनकी फिल्म रंग, शतरंज और थोली मुद्दू रिलीज हुई। फिल्म रंग में Divya Bharti एक्ट्रेस आयशा जुल्फा के साथ नजर आई थी। 15 से 16 साल की उम्र में ही दिव्या ने हर बड़े स्टार के साथ काम किया। इसमें गोविंदा, सलमान खान, शाहरुख खान, ऋषि कपूर, जितेंद्र, आमिर खान, सुनील शेट्टी और मिथुन जैसे हीरो शामिल थे।
सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई मैं तेरे।
Divya Bharti का जब निधन हुआ तब वो सिर्फ 19 साल की थी। दिव्या ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत उस समय की जब वो 9वीं क्लास में थी। एक्टर गोविंदा के भाई कीर्ति कुमार ने उन्हें अपनी फिल्म राधा का संगम में साइन कर लिया था। दिव्या भी मन लगाकर एक्टिंग और डांस की ट्रेनिंग लेने लगी। कीर्ति दिव्या पर मेहरबान थे। इसको देख लोग उनके रिश्ते को अफेयर का नाम देने लगे। इन सब अफवाहों से परेशान कीर्ति ने दिव्या को फिल्म से बाहर कर जूही चावला को साइन कर लिया। कीर्ति का कहना था कि दिव्या फिल्म के लिए अभी मैच्योर नहीं हो पाई हैं, इसीलिए उन्हें फिल्म में नहीं लिया गया। इस घटना से दिव्या काफी निराश हो गई थी। वो फिल्म के लिए काफी मेहनत कर रही थी। एक इंटरव्यू में दिव्या की मां ने कहा था कि दिव्या का मूड इतना खराब हो गया था कि उन्हें घुमाने के लिए कश्मीर ले जाना पड़ा था। कुछ समय के बाद दिव्या को साउथ की फिल्मों में ऑफर आने लगे। दिव्या की पहली साउथ की फिल्म बाबली राजा थी, जो 1990 में रिलीज हुई थी। ये फिल्म बेहद सफल रही थी। इस फिल्म के बाद दिव्या साउथ की सुपरस्टार बन गई। साउथ में कामयाब होती दिव्या को देख फिल्म मेकर राजीव ने उन्हें अपनी फिल्म विश्वात्मा में लेने का फैसला किया। इस फिल्म में दिव्या को सनी देओल के अपोजिट साइन किया गया था। ये दिव्या की पहली फिल्म थी और इसके लिए उन्हें 500 रुपये फीस दी गई थी। इस फिल्म के बाद से ही बॉलीवुड में भी दिव्या का सितारा चमक गया था और उनके पास फिल्मों के ऑफर की भरमार हो गई थी। Divya Bharti ने बहुत ही कम उम्र में शादी कर ली थी। 1992 में 18 साल की उम्र में Divya Bharti ने फिल्म मेकर साजिद नाडियाडवाला से शादी की। कहा जाता है कि यहीं से दिव्या अपने माता पिता से दूर हो गई। दोस्तों, Divya Bharti के स्टारडम की वजह से आमिर खान ने उनके साथ एक ऐसा धोखा किया जिसने Divya Bharti को अंदर तक हिलाकर रख दिया था। आमिर के उस धोखे से Divya Bharti का दिल बुरी तरह से टूट गया था। फिर सलमान खान को उनकी मदद के लिए आगे आना पड़ा। बात उन दिनों की है जब यश चोपड़ा फिल्म डर बना रहे थे। यश चोपड़ा काफी मशहूर डायरेक्टर थे। फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा कोई एक्टर नहीं था जो उनके साथ काम न करना चाहता हो। आमिर को भी जब यश चोपड़ा के साथ डर में काम करने का मौका मिला तो वो फूले नहीं समाये। आमिर हमेशा से ही अपनी फिल्मों और रोल को लेकर काफी चर्चित रहते हैं, इसीलिए डर फिल्म के लिए भी उन्होंने यश चोपड़ा को अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया। Divya Bharti के साथ आमिर का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। लंदन में हुए एक लाइव शो के दौरान Divya Bharti अपना एक डांस स्टेप भूल गई। उस लाइव शो में आमिर खान उनके पार्टनर थे। आमिर ने दिव्या की गलती देखी और बाकी गानों से भी हाथ खींच लिए। आमिर ने दिव्या को छोड़ अपनी परफॉर्मेंस जूही चावला के साथ दी। इससे Divya Bharti का दिल टूट गया और वो खूब रोई। इसका जिक्र Divya Bharti ने एक इंटरव्यू में भी किया था, जिसके बाद सलमान Divya Bharti की मदद के लिए आगे आए। थके हुए होने और पैर में चोट लगे होने के बाद भी सलमान ने Divya Bharti के साथ परफॉर्म किया। Divya Bharti के मन में हमेशा इस बात की टीस रही कि आमिर ने उनके साथ इतना बड़ा धोखा किया, लेकिन उन्हें इस बात की खुशी भी थी कि सलमान ऐसे वक्त में उनके लिए एक मसीहा बनकर आए। तो दोस्तों, Divya Bharti की जिंदगी के बारे में आपका क्या कहना है, हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।